हेलो फैंड्स एंड वेलकम बैक तो चिकीज बाइलोजी अनधर वीडियो टूटोरियल इन इस वीडियो टूटोरियल आइंग गोईं तो डिस्कस अबाउट ए बैस्ट टॉप बी टैक बाय टेकनोलोजी इंसिटूशन्स एंड यूनिवर्स्टीज इंडिया आज हम लोग ब बात करेंगे और अगर आप लोग अपना वी टैक इन बाय टेकनोलोजी कोर्स करना चाहते हैं आफ्टर कम्प्लीट यूवर 12 क्लास तो आप लोग इन सभी इंसिटूशन्स में इन सभी उनिवस्टीज में आप लोग एडिमिशन ले सकते हैं और आप लोगों को कौन-कौन से एंट्रेंस एक्जाम या कहां पर आप लोगों का एडिमिशन विदाउट एंट्रेंस एक्जाम हो सकता है ये भी हम लोग आज अपनी इस वीडियो में डिसकस करेंगे तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कुछ अपनी आई-ई-टीज के बारे में यानि इ चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए जो कि जो मैं नेक्स्ट वीडियो चिकीज बाइलोजी चैनल पर अपलोड दो रहूंगा उस वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों के पास में नहीं आएगा अगर आप लोगों ने चैनल को अब तर सब्सक्राइब नहीं किया है औ और इंडियनियन सीटी टोप टेकनोलोजी जो है हमारे ये हमारे अलग-अलग स्टेट्स में हैं, जैसे हम लोग फर्स्ट ही यहां पर बात करते हैं IIT खड़तपुर की, तो IIT खड़तपुर से आप लोग अपना BTEC by Technology course कर सकते हैं, आप लोग अपना BTEC by Technology course कर सकते हैं, आप ल सकते हैं, आप लोग IIT खड़तपुर से इऐ course कर सकते हैं, आप लोग IIT पतना से इए course कर सकते हैं, आप लोग IIT गांधी नगर बुजरात से आप लोग अपना BTEC by Technology course कर सकते हैं, आप लोग इन सभी IIT से कर सकते हैं जो मैंने आप लोगों के साथ में भी यहाँ पे डिसकस किया तो फ्रेंड्स यह यहाँ पे आप लोग सोरी कैसे अपना B.Tech in Biotechnology कोर्स कर सकते हैं आप लोगों के लिए क्या eligibility है इसको यहाँ पे डिसकस करते हैं क्योंकि eligibility के बारे में पता होना बहुत ही जरूरी है बहुत ही crucial है तो फ्रेंड्स अगर आप लोग IIT से अपना B.Tech in Biotechnology कोर्स करना चाहते हैं तो इसके लिए आप लोगों को जो हमारा IIT J.E. का जो एक्जाम होता है जैसे हमारा मेंस होता है और यह हमारा एडवांस होता है तो आप लोगों का मेंस और एडवांस दोना एक्जाम क्वालिफाई होना जरूरी है तो आप लोग IIT से B.Tech in Biotechnology कोर्स कर सकते हैं तो यह यहां की eligibility है और आप लोगों का 12th क्लास है वो आप लोगों का Math से होना जरूरी है ठीक है आप लोगों का Physics, Chemistry और Math से होना जरूरी है अब हम लोग बात करते हैं अपने कुछ और यहां पे institutions के बारे में जहां से आप लोग अपना B.Tech in Biotechnology कोर्स कर सकते हैं अब हम लोग बात करते हैं National Institute of Technology ठीक है एक होता है हमारा National Institute of Technology जिसको हम लोग in short NIT बोलते हैं तो NIT भी हमारी बहुत सारी है जो आप लोगों को B.Tech in Biotechnology कोर्स प्रोवाइड कराती हैं तो हम लोग बात करते हैं उन सभी NIT के बारे में बट यहां पे eligibility के बारे में first discuss कर लेते हैं अगर आप लोग किसी भी NIT से B.Tech in Biotechnology कोर्स करना चाहते हैं तो first आप लोगों का 12th class Physics, Chemistry और Math से होना जरूरी है next आप लोगों का जो जैसे मैंने बताया कि IIT-JE के हमारे दो एक्जाम होते हैं एक हमारा मेंस और एक हमारा एडवांस तो IIT-JE का जो मेंस एक्जाम है वो आप लोगों का आप लोग NIT वारंगल से भी Tech in Biotechnology कोर्स कर सकते हैं आप लोग NIT जलंदर से एकोर्स कर सकते हैं NIT रोरिकिला से एकोर्स कर सकते हैं NIT दुर्गापुर से एकोर्स कर सकते हैं NIT अलावाद से एकोर्स कर सकते हैं जिसको हम लोग MNNIT बोलते हैं आपलोग जो हमारा यहां पर पप्पू कर सकते हैं ठीक है आप लोग जो हमारा अरूनाचल पर्देश में हमारा लोग निटी अग्रत्ला है आप लोग यहां से राईपूर कर सकते हैं आप도र अएटी का लिखकी मुट चैनलोजी चौर्स कर सकते हैं ठीग है तो फ्रेंड्स दोगों को बीटाच नवाई टिक लोगों को बीटाच पैनलोजी कोर्स कर सकते हैं आफ्टर क्वालिफाइई ओवर आई एटी जेई मेंस एक्जाम अब लोग बात कर दें इंडिया के और कुछ रेपूटेटीड इंस्यूटिव संस्केप बारे में ठीक है तो पीएसजी कउलिज टेकनोलोजी ठीक है को यंब भटूर में है और यहां पर आप आप लोग एड्मिशन ले सकते हैं वीटेग इंग तक्नोलोजी कोर्स में अब लोग इसको एडमिशन ले सकते हैं नेक्स्ट अब लोग बात करते हैं, SRM University, अमरावती campus में आप लोग SRM University के J-Mains के थुरू एडमिशन ले सकते हैं, B-Tech in Biotechnology course में, ठीक है, एक हमारा Jain University है, Bangalore में, यहाँ पर भी आप लोग एडमिशन ले सकते हैं, आप लोग M-I-T World Peace University पुने, यहाँ पर आप लोग एडमिशन ले सकते हैं, और यहाँ पर आप लोगों का एडमिशन जेइन के थुरू भी हो सकता है, और आप लोगों का जो एडमिशन हैं, यहाँ पर यह अपना खुद का इंटरेंस एक्जाम कराता है, यह पुलिज तो में एडमिशन ले सकते हैं, या इस यूनिवस्टी में एडमिशन ले सकते हैं, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, शिक्षा ओ अनुसदन यूनिवस्टी भूनेश्वर में है हमारा यह और यह खुद का भी अपना एंटरेंस एक्जाम कराती है, जिसको हम लोग बोलते हैं, से एयर्टी होता है ये सब्षाह επιच Ankánh कंगि इस युनिवस्टी में ले सकते किसली में जीनलों बात करते हैं महिंद्रा कॉल 15 हैंडराबार यह आप लोग अपना यह एक इंस्टिूशन ना ठीक है अब लोग बात करते हैं वी आईटी वैल लॉर आप लोग जानते हैं शीच है इंडिया गाइप टिटेंड प्राइट इंसीटूशन है यहाँ पर आप लोग एडमिशन ले सकते हैं ठीक है जी मेंस के तुरूब्य यहाँ पर अधिमिशन होता है और वी आईटी खुद कवे जिन्होंने वहां से यह कोर्स किया है, ठीक है कि यहां पे B-Tagging by Technology कोर्स बहुत ही अच्छे से कराया जाता है और सब faculty member बहुत अच्छे हैं इस कोर्स के लिए यहां पे, तो आप लोग यहां से भी अपना यह कोर्स कर सकते हैं नेक्स्ट अमलोग बात करते हैं, ICFAI Foundation for Higher Education है धराबाद, यहां पे आप लोग जेई मेंस के थुरूँ एडमिशन ले सकते हैं और इसका अपना खुद का इंटरेंस एक्जाम होता है, उस एंटरेंस एक्जाम के थुरूँ भी आप लोग एडमिशन ले सकते हैं नेक्स्ट अमलोग बात करते हैं, पारूल युनिवर्स्टी वडओधरा में है हमारा ही, यहां पे आप लोग जेई मेंस के थुरूँ एडमिशन ले सकते हैं यहां पे आप लोग अपना जेई मेंस और अपना फुदका वे एंटरेंस एक्जाम कराता है, उस एंटरेंस एक्जाम के थुरूँ आप लोग अप्टर 12 क्लास आप लोग यहां पे एडमिशन ले सकते हैं, पी टेकिन पार टेक्नोलोजी कोर्स में हम लोग बात करते हैं, EES University Bangalore और आप लोग यहां पे जेई मेंस और अपना फुदका वे एंटरेंस एक्जाम कराता है, तो आप लोग एडमिशन ले सकते हैं, इसके फुदके एंटरेंस एक्जाम के थुरूँ और जेई मेंस के स्कॉर कार्ड के थुरूँ नेक्स हम लोग बात करते हैं, दमिन पंत युनिवस्टी पंत नगर में हमारे हैं, यहां पे लोग इस कॉर्स में एडमिशन ले सकते हैं, नेक्स्ट एमाइटी मनिपाल यहां पे लोग एडमिशन ले सकते हैं, जेई मेंस के स्कॉर कार्ड के थुरू और इसका खुदका भी अपना इंटरेंस एक्जाम होता है उस entrance exam के थुरूबे आप लोग admission ले सकते हैं next बात करते हैं LBIT, sorry CBIT हैदराबाद CBIT हैदराबाद में भी आप लोग वी टेग इन बाय टेक्नोलोजी कोर्स कर सकते हैं यहाँ भी टेग इन बाय टेक्नोलोजी कोर्स काफ़ी अच्छा है ठीक है और यहाँ पर जी इमेंस के थुरूग admission होता है और आप लोगों का यह खुद कवे अपना entrance exam कराते हैं उस entrance exam के थुरूग आप लोग admission ले सकते हैं next हम लोग बात करते हैं SRM कांचीपूरं SRM जो university है इसके बहुत सारे हमारे campus होते हैं NOIDA में भी है SRM का campus SRM जो है वो बहुती रेपूटेटीड एक university है जहां से आप लोग अपना B.Tech in Biotechnology course कर सकते हैं और अब लोग बात करते हैं Amity University Amity University से भी आप लोग अपना B.Tech in Biotechnology course कर सकते हैं Sorry, और Amity University जो है यह जे इमेंस के scorecard के थुरूग एड़िशन देती है और यह खुद का भी अपना इंटरेंस exam कराती है तो नोईडा में है Amity University और Amity University के बहुत सारे campus हैं जैसे नोईडा में भी है लगनों में भी है Amity University का campus अधर-अधर बहुत सारी हमारी अलग-अलग श्टेट्स में सोरी Amity University के campus है और Amity University के जाद तर सभी course अच्छी ही होते हैं बले ही वो कोई भी course हो B.Tech in Biotechnology हो या अधर हमारे courses हो ठीक है तो आप लोग यहां से अपना B.Tech in Biotechnology course कर सकते हैं तो friends यह हमारी कुछ India की Sorry, इंडिया के कुछ हमारे repodated institutions थे Sorry, कुछ repodated universities थे जो मैंने आप लोगों के साथ में अपनी इस वीडियो में शेर किया अगर इस वीडियो से लिप्टिड आप लोगों का कोई question है आप लोगों की कोई query है तो आप लोग उसको वीडियो के नीचे comment box में type कर सकते हैं और आप लोग मेरे साथ में चिकीज बाइलोजी के official Facebook page पर जुड सकते हैं आप लोग मेरे साथ में चिकीज बाइलोजी के Instagram एकाउंट के साथ में जुड सकते हैं और आप लोग महारा पेमुस से जो आप लोगों के question है जो आप लोगों की queries हैं जो आप लोगों की प्रोब्लम्स है उनको शेयर कर सकते हैं और अगर जो चाहते हैं कि मैं फ्यूचर में ब्योंट को इसी वीडियो कराई तो प्रीजी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं गोलें चुब आप लोगों को सब्सक्राइब करते हैं तो वो एक envision काम करता तुए भी कौ्शिएंस को Jim उगलोग जासए मैंने बताया कि जीखी जीज बाइलोडिए के ऐसलोग पेज़ एस्टक्रियो कर सकते हैं जीज दाग्स पेज़ उसनितुप करा यह ऍहज़ कर सकते हैं